या कोण अथवा शिक्षा के भारतीय प्रतिमान की बात करते हैं तो अनायास ही हमारा ध्यान प्राचीन भारत चला जाता है। इसकी एक बड़ी वजह है कि आज भी हमारे देश तो समानांतर धाराएँ विचार की या दो समानांतर विचारधाराएँ प्रवहमान हैं। एक भारत पोषित है जो भारत को भारत के रूप में देखती है, और दूसरी जो इंडिया केंद्रित या पाश्चात्य मॉडल से पोषित या प्रभावित है। मैं इस मंच पर किसी एक विचारधारा की वकालत मैं नहीं करने जा रहा, बल्कि मैं बिल्कुल तटस्थ रूप में कुछ बातें जो आप सबको पहले से ज्ञात हैं, मैं केवल याद दिलाने के लिए आपके सामने रखना चाहता हूँ। बाकी तो इसका निर्णय आप विद्वज्जन, सुधीजन अध्येता करेंगे कि हमारे लिए अर्थात भारत के लिए क्या उचित है और किसे स्वीकार करना श्रेयस्कर होगा। मित्रों, हम सभी जानते हैं कि शिक्षा एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। यह किसी भी देश के सभ्यता से प्रभावित होती है और प्रभावित करती भी है। प्रत्येक देश और समाज का अपना एक जीवन दर्शन होता है, जिसके अनुरूप वह अपने लिए शिक्षा की व्यवस्था करता है और उसके उद्देश्य निर्धारित करता है तथा उन्हें क्रियान्वित करने का प्रयास करता है। यहाँ बहुत संक्षेप में, चूंकि जब भी हम भारतीय कनेक्टिविटी, हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, इस बीच थोड़े बहुत इंटरप्शन भी आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है। मैं बहुत संक्षेप में दो जो सोच के, दृष्टिकोण के और सामाजिक प्रतिमान हैं, एक भारतीय और दूसरा पाश्चात्य, पहले उस पर चर्चा करना चाहूँगा तुलनात्मक रूप में। और तब हम पाते हैं कि भारत का जो सामाजिक व्यवस्था का मॉडल है वो परिवार आधारित है, जबकि पश्चिम का मॉडल है। भारत के मॉडल में भारतीय सामाजिक व्यवस्था में धर्म की प्रधानता रही है, जबकि पश्चिम में अर्थ की प्रधानता रही है।
भारतीय चिंतन व्यवस्था में या भारतीय समाज व्यवस्था में व्यक्ति एक क्रिएटर, सृजक का की भूमिका में होता है, वह ट्रस्टी की भूमिका में होता है, सहयोगी की भूमिका में होता है, जबकि पाश्चात्य मॉडल में वह प्रबंधक या मैनेजर की भूमिका में होता है। अब जैसा हमने आपसे अभी चर्चा किया कि भारतीय परिवेश में या भारतीय चिंतन व्यवस्था में धर्म की प्रधानता रही है और उनके यहाँ अर्थ की प्रधानता रही है। ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ अर्थ को महत्व नहीं दिया गया। आपको याद होगा कि पुरुषार्थ चतुष्टय में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की ही कल्पना है। हमारे यहाँ धर्म पहले है और धर्म मूल है। उनके यहाँ धर्म मूल नहीं है, धर्म पहले नहीं है, अर्थ सर्वोपरि है। इसलिए यह जो दृष्टिकोण है वो निश्चित तौर से व्यक्ति के व्यवहार को, उसके आचरण को, उसकी सोच को प्रभावित करता है, ऐसा ही है। अब इन दोनों देशों की कहीं ना कहीं या शिक्षा व्यवस्था का जो प्रतिमान है, शिक्षा व्यवस्था का जो मॉडल है, वो भी कहीं ना कहीं जरूर आधारित होगा। भारत में अगर हम भारतीय मॉडल की बात करें तो मैं बहुत विनम्रतापूर्वक एक निवेदन करूंगा कि समय की सीमा है और विषय बहुत व्यापक है, इसलिए बहुत संक्षेप में अपनी बात कहते हुए मैं आगे बढ़ता जाऊंगा। <clears throat> भारतीय जो चिंतन परंपरा रही है ना, भारत या भारतीय जो परंपरा रही है कहें, उसमें चिंतन उसकी सबसे बड़ी विशेषता है। और शिक्षा में भी श्रवण, मनन और निदिध्यासन की बात कही गई है। सबसे पहले चिंतन, मनन और उसके बाद उसी के आधार पर धारण। दूसरी चीज संस्कृति, और इसमें केवल एक बात कहेंगे, भारतीय संस्कृति की अक्षुण्णता, इसका निरंतर प्रवाहमान रहना, इसे आत्मसात करने यानी किसी को भी आत्मसात करने और अपने में समाहित कर लेने की इसकी क्षमता। इसके साथ साथ एक बात और कि हमारे यहाँ प्राचीन व्यवस्था में परंपरा और आधुनिकता में कभी विरोधाभास रहा ही नहीं, दोनों एक दूसरे के सहयोगी रहे।
आप, मैं एक उदाहरण ले लेता हूँ। देखिए, जब भी हम चलते हैं, पैदल चलते हैं, अब तो हम लोग काफ़ी अन्य साधनों से भी चलने लगे हैं, लेकिन फिर भी जैसे कहा गया कि जैसे उड़ी जहाज़ का पंछी पुनि जहाज़ पर आवे, तो धरती पर जब हम चलते हैं तो हमारा एक पैर ज़मीन पर रहता है, अगला कदम आगे बढ़ाने के लिए ऊपर उठता है। ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि जो पांव ज़मीन पर है वह परंपरा है और जो पांव ऊपर आगे बढ़ने के लिए उठा है वह विकास है। पूरी की पूरी भारतीय परंपरा इसी सूत्र पर प्रायः चलती रही। विगत कुछ वर्षों में इसमें जरूर काफी अंतर आया है। एक और बात जिसकी चर्चा बहुत जोरों से आजकल हो रही है, अंग्रेजी में सस्टेनेबल डेवलपमेंट की, दो तीन शब्द बड़े तेजी से उभर के आए हैं, पैराडाइम शिफ्ट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। हम इसे धारणाक्षम विकास कह सकते हैं। ये जो आज का सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, अर्थात ऐसा विकास जो स्थिर रहे। हमारे यहां कहा गया है धारणात् धर्म इत्याह, अर्थात धारण करना धर्म है। अब आपका प्रश्न हो सकता है कि धारण करना इसका क्या मतलब है। धारण करने में दो बातें आती हैं, पहला अस्तित्व की रक्षा और दूसरा विकास। एक उदाहरण और ले लेते हैं। कोई पौधा हम बोते हैं धरती पर, धरती में वह बड़ा होता है, पेड़ बनता है, उसकी जड़ें धरती के अंदर तक जाती हैं, धरती उसे टिकाए रखती है, यानी धरती उस वृक्ष को धारण करती है, तब उस वृक्ष का अस्तित्व बना रहता है। हमने धरती को मां कहा है, माता भूमि पुत्रो अहम पृथिव्याः। धरती को मां इसलिए कहा गया कि मां भी इस दुनिया में जब हम आते हैं तो नौ महीने हमें धारण करती है अपने गर्भ में, लेकिन यह धरती मां उस मां को भी धारण करती है। तो धारणाक्षम विकास यानी धारण करना पहली बात, और दूसरा अब विकास क्या और कैसा, यह भी एक बड़ा सवाल होता है। और इसमें केवल एक बात कहेंगे कि विकास से तात्पर्य है समग्र विकास। इस प्रकार वे बातें, वे कार्य, वे पद्धतियां या उपाय जिनके द्वारा हमारा अस्तित्व रहेगा और विकास भी होगा।
और इस धर्म के आधारित धर्म होगा वही धारणाक्षम विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट। मेरे बहुत सारे आधुनिक विचार मानने वाले विचारधारा को नहीं मान मान सकते हैं, इस व्याख्या से उनका मत भिन्न हो सकता है, लेकिन मैं स्पष्ट कर दूं कि हम भारत की बात कर रहे हैं और भारत में दो, मैं बहुत स्कॉलर तो नहीं हूं बहुत बड़ा, लेकिन एक बात है, भारत में भी इसी तरह अर्थात सरस्वती और ज्ञान और दूसरा रत, अर्थात जिस देश में, जिस भूमि पर, जहां पर लोग निरंतर सरस्वती की साधना में, ज्ञान की साधना में रत रहते हैं, वह देश भारत है और उसकी व्याख्या भी भारतीय दृष्टिकोण से ही समीचीन होगी। अब प्रश्न ये हो सकता है कि विकास की का थोड़ी देर पहले कि समग्र विकास, हमारे यहाँ वैशेषिक दर्शन में धर्म के बारे में कहा गया है, यथो नृश्रेयस ससिद्धि सधर्म, अर्थात जिससे अभ्युदय, जिससे हम विकास की बात कर रहे थे, और निःश्रेयस दोनों की प्राप्ति होती है, वह धर्म है। इस निमित्त भौतिक और आध्यात्मिक दोनों विकास होना चाहिए। इस प्रकार अस्तित्व की रक्षा और समग्र विकास आते हैं। ये स्थिति केवल बोलने से या व्याख्यान देने से तो नहीं आएगी। इसके लिए व्यावहारिक स्तर पर कोई ठोस योजना का निर्माण करना होगा और उसे क्रियान्वयन भी करना होगा उसका। अब आप देखें, अभी तक तो हम संक्षेप में भारतीय मॉडल की बात कर रहे थे, अब पश्चिम का मॉडल क्या है? तो आज इस समय हमारे यहाँ जो कुछ भी दिखाई दे रहा है, विशेषतः शिक्षा के क्षेत्र में, वह पश्चिम के प्रतिमान से ही पोषित और प्रभावित है। हमें एक बात यह भी ध्यान में रखनी होगी कि दुनिया में कोई भी व्यवस्था पूरी तरह निरपेक्ष नहीं होती। यदि हम पश्चिमी प्रतिमान को देखें तो हम यह पाते हैं कि उन्होंने सबसे पहले पूरी व्यवस्था को अपने अनुसार ढालने की कोशिश किया।
यूरोपियन जहाँ भी गए, उन्होंने सब कुछ अपने मुताबिक ढालने का प्रयास किया। इसके लिए पहले वहाँ का सब कुछ मिटाया और स्वयं को स्थापित किया, अपनी रचनाएँ खड़ी की। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड आदि देशों में उन्होंने यही किया। जड़ मूल से समाप्त किया, वहाँ बस गए और फिर अपने अनुसार अपनी रचनाएँ खड़ी किया। यह उनका एक ढंग था। इसके अलावा जहाँ ये काम नहीं कर सके, जिन देशों में ऐसा वो नहीं कर पाए, वहाँ के लोगों को अपनी संस्कृति में ढालने का हर तरह से प्रयास किया। अपनी व्यवस्थाएँ और अपने जीवन मूल्य वहाँ पर लागू किए। भारत इस दूसरी श्रेणी में आता है। अंग्रेज़ों ने हमारा विचार, हमारे सोचने का तरीका, और जब सोचने का तरीका बदल दिया तो हमारा व्यवहार बदल गया, हमारे संस्कार भी बदल गए और परिणाम हमारे सामने है। इसका एक उदाहरण अभी थोड़ी देर पहले मैंने डॉक्टर सोमू जी को एक लिंक भेज दिया था, आदरणीय राजीव दीक्षित जी का। मैं बीच बीच में अपनी बात की पुष्टि के लिए कुछ उदाहरण आपके सामने रखता जाऊँगा। कैसे उन्होंने हमारी रचनाओं को नष्ट किया वैचारिक स्तर पर और अपना लागू किया। सोमू जी चाहेंगे तो वो ग्रुप पर लिंक कर देंगे अगर उन्हें वो ठीक लगेगा। मैं संक्षेप में बता देता हूँ। राजीव दीक्षित जी का एक वक्तव्य है जो जिसमें उन्होंने कहने की, बताने की कोशिश किया है कि भारत ने ही सर्जरी और प्लास्टिक सर्जरी पूरी दुनिया को सिखाई। इसका एक उदाहरण कर्नल कूट का है। 1780 की घटना है। हैदर अली अंग्रेज़ों को बुरी तरह खटकता था क्योंकि उसने अंग्रेज़ों के पैर भारत में जमाने से बड़ी मजबूती से रोका था। जब भी अंग्रेज़ उस पर आक्रमण करते थे, हारते थे, लेकिन वो छोड़ देता था। कर्नल कूट भी हैदर अली पर आक्रमण किया, उसे बंदी बना लिया गया, वो जंग हार गया था। हैदर अली के दरबार में आया और ये और कोई नहीं, ये कर्नल कूट की डायरी से लिया गया उदाहरण है। आगे उन डॉक्टरों की डायरियों से होंगे, आप राजीव दीक्षित का लिंक देख सकते हैं। अपने यहाँ एक परंपरा है कि नाक का बड़ा सवाल है, लोग कहते हैं कि नाक का सवाल है। तो जब हैदर अली के सैनिकों ने कर्नल कूट को बंदी बना के लाया तो हैदर अली ने उसकी नाक काट करके उसे छोड़ दिया।
नाक काट के उसके हाथ में दे दिया, एक घोड़ा दे दिया और कहा कि भाग जाओ। वहाँ से भागते भागते वो आजकल कर्नाटक में एक जगह है बेलगांव, वहाँ पहुँचता है। संयोग से एक वैद्य की नज़र पड़ती है। उसने कहा, भाई ये क्या हुआ? तो झूठ बोलता है, कहता है कि पत्थर लग गया। कहा, नहीं, तुम्हारी किसी धारदार हथियार से काटी गई है, मैं वैद्य हूँ, हमसे सच बताओ। बहरहाल वो वैद्य कहता है कि तुम कूट राजी हो गया, उसकी नाक जुड़ गई। तीन महीने बाद वो इंग्लैंड की संसद में जाता है। भाषण देते समय सबसे पहले पूछता है कि क्या आपको मेरी नाक कटी हुई लगती है? फिर वो बताता है पूरा वृतांत कि कैसे मेरी नाक कटी और कैसे जुड़ी। वहाँ से डॉक्टरों का एक दल बेलगांव आता है और वहाँ जब प्लास्टिक सर्जरी के लिए, तो वो उस वैद्य जी ने बताया कि अरे भाई, इस तरह की व्यवस्था तो हमारे यहाँ हर गाँव में है लगभग। इस प्रकार वो गाँव में आते हैं, यहाँ से सीखते हैं, लेकिन जब यहाँ से सीख करके अपने यहाँ चले जाते हैं तो हमारे यहाँ इन लोगों के पास कोई चिकित्सकीय डिग्री नहीं थी और उन्होंने इन्हें बैन कर दिया कि नहीं, आपके पास डिग्री नहीं है तो आप ये काम नहीं कर सकते। नतीजा हुआ कि अगली पीढ़ी आते आते, दो पीढ़ी आते आते ये विधा लुप्त। आप देखें आज भी आप यात्रा झोपड़ियों में बसे हुए जो खाना बदोश किस्म के लोग हैं, अच्छी अच्छी मूर्तियाँ, पेंटिंग बना करके सड़कों के किनारे रखे रहते हैं। ये कला बड़े इंस्टीट्यूट के बजाय झोपड़ियों में आज भी महफूज है। बहरहाल अंग्रेजों ने इस पर रोक लगा दिया और इस प्रकार यह विधा जो परंपरा चली आ रही थी डिग्री के अभाव में रुक गई। कहने का मतलब ये कि जहाँ पर वो पूरी तरह नष्ट नहीं कर पाए, उन्होंने बड़ी बुद्धिमानी से और कहीं-कहीं दबाव से भी नष्ट करने का प्रयास किया। सारा परिणाम हमारे सामने है। एक और विचारधारा है उनकी, वो है कि सारी दुनिया हमारे लिए है। आप देखेंगे कि कुछ विकसित देश आज भी दादागिरी पर उतर आते हैं, किसी देश का कुछ हड़पना, किसी देश का कुछ हड़पना, किसी देश पर दबाव बनाना। मैं उनका नाम और उन घटनाओं को तो नहीं कहना चाहूँगा, बस आपको याद दिलाना चाहता हूँ। उनका यह मानना है कि पूरी दुनिया के संसाधन सिर्फ मेरे लिए हैं। नतीजा, ये जो प्रकृति का अंधाधुंध शोषण है और उससे जुड़ी हुई जो बाकी समस्याएँ हैं वो भी इसकी देन है।
तीसरी बात उनकी है कि उनके यहाँ व्यक्ति का सुख ही सर्वोपरि है। हमारे यहाँ भी सुख को नकारा नहीं गया, लेकिन हमारे यहाँ एक श्लोक आता है, मैं श्लोक कहने के बजाय कहना आपको संक्षेप में यह कहना चाहूँगा कि परिवार के हित के लिए व्यक्ति का हित गौड़ हो जाएगा, गाँव के हित के लिए परिवार का हित गौड़ हो जाएगा, जनपद के हित के लिए गाँव का हित गौड़ हो जाएगा और राष्ट्र के हित के लिए जनपद का हित गौड़ हो जाएगा। ये ये सोच थी। वहाँ ऐसा नहीं है। ये जब सोच का अंतर होगा तो व्यवहार का भी अंतर होगा। यह बात दूसरी एक बात है कि हमारे यहाँ जैसे अभी हमने चर्चा किया था परिवार की, तो पश्चिम में भी परिवार, लेकिन परिवार में जो परिवार भाव है उसका अभाव है। ये अपने यहाँ भी आ रहा है, बहुत हद तक आ गया है, आप महसूस करते होंगे, फिर भी अभी काफी हद तक बचा हुआ है। हमारे यहाँ परिवार आपसी समझबूझ और समर्पण सहयोग के आधार पर बनता है, वहाँ करार के आधार पर बनता है, कॉन्ट्रैक्ट है। हमारे यहाँ विवाह एक संस्कार है, उनके यहाँ विवाह कॉन्ट्रैक्ट है। वैसे आपको बताऊँ, जो कानून के अध्येता होंगे उन्हें शायद ये पता होगा कि भारत में भी हिंदू विवाह अधिनियम में लिखा गया मैरिज is contract. तो हमने भी आज़ादी के बाद जब अपना संविधान बनाया तो उसमें विवाह व्यवहार में संस्कार है, लेकिन कानून में हमारे यहाँ भी कॉन्ट्रैक्ट हो गया। तीसरी बात, जीवन में अर्थ और काम की प्रधानता। हमारे यहाँ धर्म की प्रधानता थी, उनके यहाँ अर्थ और काम की प्रधानता है, और उसका नतीजा आगे चल करके व्यक्तित्व का खंडित होना, परिवारों का बिखरना, अधिकाधिक उपभोग की मानसिकता का विकास और शिक्षा का व्यावसायीकरण। संयोग से ये सारी खूबियाँ, मैं खूबियाँ कह रहा हूँ, जो आयातित हैं वो अब हमारे यहाँ भी घर कर गई हैं। मित्रों, अब सवाल खड़ा होता है कि इसका उपाय क्या है, अल्टरनेट क्या है। ये तो एक तुलनात्मक बहुत संक्षेप में अध्ययन था, अरे एक विवेचन था आपके सामने, लेकिन ये पूरी दुनिया में एक वैकल्पिक प्रतिमान की आवश्यकता लोग महसूस करने लगे हैं। और इसके लिए मैं, अगर मैं अपनी बात कहूँ तो आप कहेंगे कि साहब आप तो अपनी बात ही चाह रहे हैं, इसलिए मैं उदाहरण दूसरों का रख रहा हूँ और बाहर के लोगों का रख रहा हूँ।
स्विट्जरलैंड में International Institute of Management Development के एक प्रोफेसर लेहमन हैं, उन्होंने कहा है कि the global environment is desperate of desperate for ideas, philosophy and religion. India is the most prolific birth place of all three due to great synergy of democracy and diversity. अर्थात वैश्विक परिदृश्य में बहुत तीव्र दर्शन और धार्मिक दृष्टि की आवश्यकता महसूस हो रही है। भारत में विचार स्वतंत्रता और विविधता के कारण प्रजनन, यानी इन प्रजनन के लिए भारत सबसे स्वाभाविक रूप से सर्वाधिक उर्वर जगह है, उर्वर भूमि है। वह आगे कहता है कि the Indian religion and philosophical traditions can provide the sense of moral order, spirituality and an ethical compass which the world desperately needs. देखिए, लेहमन तीन महत्वपूर्ण बात कहता है। पहला, सेंस ऑफ मॉरल ऑर्डर। कोई व्यवस्था बिना नैतिकता के टिक ही नहीं सकती, अतः नैतिकता आधारित व्यवस्था यह भारत की पहले से ही then है या भारत की विशेषता है। दूसरी, आध्यात्मिकता। केवल पदार्थवाद से काम नहीं चलेगा, इसलिए आप देख रहे हैं, मैं बहुत विस्तार में नहीं जाऊंगा, लेकिन जहां पदार्थवादी व्यवस्था के पोषक लोग हैं वहां पर एक घुटन महसूस हो रही है वहां के समाज में, और वो लोग भारतीय दर्शन की ओर, भारतीय चिंतन की ओर मुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। इसलिए केवल पदार्थवाद नहीं, ईश्वर तत्व भी आवश्यक है। और तीसरा, एथिकल कंपास। मैं इसको यूं कहूं, ये पहले से ही जुड़ा हुआ है मॉरल ऑर्डर से, सही गलत, करणीय अकरणीय का विवेक, जिसका नियामक और निर्धारक तत्व धर्म है। अर्थात धर्म से कमाओ, धर्म से खाओ, धर्म से पढ़ो, धर्म से बढ़ो, धर्म से सब करो, लेकिन कृपा करके अधर्म मत करो। दुनिया में, क्योंकि एक बात आप ध्यान रखें, ध्यान दें कि आज वर्तमान में पूरी दुनिया में जितना ज्ञान, कौशल और तकनीकी विकास है, शायद उतना पहले कभी नहीं था। लेकिन इतना तनाव और अवसाद भी नहीं था। इसलिए इस तनाव और अवसाद से पार पाने के लिए लोग भारत के प्रतिमान की ओर, भारतीय मॉडल की ओर जरूर देख रहे हैं और बड़ी आशा से देख रहे हैं।
मैं एक बात फिर स्पष्ट करना चाहूँगा, और वो ये कि ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ सब कुछ अच्छा ही अच्छा था और वहाँ सब खराब ही खराब था। दोनों जगह अच्छाई और कमी अवश्य है, लेकिन मुख्य अंतर सोच का है, दृष्टिकोण का है, और है भी, रहा भी है, आज भी है। और यही दृष्टिकोण हमारे विचार को और यह विचार हमारे कार्य को प्रभावित करता है। मैंने शुरू में कहा था, जब भी हम भारतीय प्रतिमान की बात करते हैं तो स्वाभाविक रूप से बरबस ही हमारा ध्यान प्राचीन भारत की शिक्षा प्रणाली की ओर चला जाता है। वजह भी हमने आपसे उल्लेख किया कि इसकी वजह, क्योंकि आज जो दिख रहा है वो मूल भारत का है नहीं। <clears throat> जब हम भारत की प्राचीन प्रणाली को देखते हैं, शिक्षा प्रणाली को, तो ज्ञात होता है कि यह प्रणाली प्रशिक्षण प्रधान थी। प्राचीन भारतीय समाज में प्रायः सभी शिक्षित थे, लेकिन जब से उपाधि प्रदान करने वाली परीक्षा पद्धति भारतवर्ष में प्रारंभ हुई, उस दिन से उपाधि मुख्य हो गई और विद्या या शिक्षा या योग्यता गौण हो गई। किंतु आज भी हमारा दृढ़ मत है कि जितने भी विकल्प उपलब्ध हैं, उन उपलब्ध विकल्पों में सर्वश्रेष्ठ विकल्प अगर कोई है तो वह भारतीय मॉडल ही है। मैं इस बात की पुष्टि के लिए भी एक उदाहरण, जो सच्ची घटना है, आपके सामने रखना चाहूंगा। कुछ वर्षों पूर्व आचार्य भगवंतम की अध्यक्षता में, प्रोफेसर भगवंतम की अध्यक्षता में एक प्रतिनिधिमंडल अमेरिका गया था। मैं बार बार प्रायः हर मंच पर इसकी चर्चा करता हूं। इसके पीछे का उद्देश्य केवल यह होता है कि हमारे लोग किन्हीं कारणों से जब अपने पर भरोसा करना छोड़ देंगे तो हमारा आत्मविश्वास कम हो जाएगा, आत्मसम्मान भी घटेगा इसके बाद। इसलिए हम ये बार बार उदाहरण रखते हैं कि हम श्रेष्ठ थे और उस श्रेष्ठता को हमें पहले समझना होगा, जानना होगा, अपने पर विश्वास करना होगा, तब आगे की योजना बनाई जा सकती है। अगर अपने पर भरोसा ही नहीं होगा तो चाहे जितनी योजना बना लें, उसका क्रियान्वयन सार्थक तरीके से मुश्किल हो जाएगा। हाँ, मैं चर्चा कर रहा था भगवंतम कमीशन की या भगवंतम कमेटी की। ये अमेरिका गए, वहां की शिक्षा व्यवस्था का अध्ययन करके भारत में उसे लागू करने की क्या संभावनाएं बनती हैं, इनका पता लगाने की योजना थी।
ये कमीशन अमेरिका में, अमेरिका की सरकार ने अपने एक अवकाश प्राप्त वृद्ध शिक्षाविद से इनको मिलाया। भगवंतम जी ने सारी योजना उसको बताई। मैं बिल्कुल उन्हीं के बहुत सारे शब्दों में ही यह बात कहना पसंद करूँगा। उस शिक्षा कोई निर्णीत शिक्षा पद्धति नहीं है। अभी भी हम प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन आपका देश तो प्रौढ़ देश है, वृद्ध देश है, अमेरिका बालक देश है। उसकी शिक्षा पद्धति का अध्ययन करने आप आए, यह बड़ी उपहासास्पद बात है। जब दूसरे हमारी आँख खोलते हैं तो जल्दी खुलती है। इसके बाद उस शिक्षाविद ने कहा कि मेरे गुरु भारत के थे, उनको बहुत सी विद्याएँ प्राप्त थीं। ध्यान रखिएगा, उसने शिक्षा का प्रयोग नहीं किया, उसने विद्या शब्द का प्रयोग किया। उसने बताया मेरे गुरु भारत के थे, उन्हें बहुत सारी विद्याएँ प्राप्त थीं और बहुत थोड़े दिनों में उन्होंने सारी विद्याएँ मुझे पढ़ा दी। मेरे गुरु का समानांतर एक भी विद्वान पूरे अमेरिका में नहीं है, पर भारत की प्रत्येक गली में मेरे गुरु का कम से कम एक समानांतर तो अवश्य था। यदि आपके देश में कोई सफल शिक्षा पद्धति नहीं होती तो भारत इतने विशेषज्ञ विद्वान कहाँ से पैदा करता? आप अपनी शिक्षा पद्धति पर ध्यान देकर उसका पुनः विकास करें। आपको देने के लिए अमेरिका के पास कोई शिक्षा पद्धति नहीं है। उन मित्रों को निराशा होगी जो सोचते हैं कि विदेश से ही ले आओ। आज भी हमारे यहाँ बहुत सारे जो शिक्षा में काबिज सचिव वगैरह हैं, वो प्रायः विदेश यात्राएँ करते हैं कि हम वहाँ की शिक्षा व्यवस्था का अध्ययन करें और यहाँ ले आएँ। मुझे सुन करके अंदर अंदर थोड़ा सा ऐसा अजीब सा लगता है कि अपने यहाँ का अध्ययन कब करोगे भाई और कब कराओगे। बहरहाल, लेकिन ये ये दो उदाहरण थे कि पहले तो हम अपने पर भरोसा करें, और इसके लिए आवश्यक है कि हमारा लक्ष्य स्पष्ट हो और वह हमारे व्यवहार में, हमारे जीवन में उतरे भी। मैं केवल चार मुख्य बातों की आपसे चर्चा करना चाहूँगा। अगर भारतीय प्रतिमान की हम बात कर रहे हैं, मैं सीधे सीधे भारतीय प्रतिमान की बात करना चाहता हूँ। पहला, शिशु केंद्रित या बाल केंद्रित।
हम बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं, लेकिन शिक्षा या तो परीक्षा केंद्रित है या अध्यापक केंद्रित है। अध्यापक केंद्रित भी कहना उचित नहीं होगा क्योंकि अध्यापक को स्वायत्तता नहीं है, इसलिए परीक्षा केंद्रित है। शिक्षा की जब बात करेंगे तो बालक केंद्रित या शिशु केंद्रित, यह प्रथम शर्त। दूसरा, क्रिया आधारित। तीसरा, समाज पोषित। और चौथा, संस्कार युक्त। ये चार मूल आधार हैं या होने चाहिए। इसके साथ साथ बालक में आत्मविश्वास, आत्मगौरव, आत्मसम्मान की भावना का विकास तथा सार्थक और सकारात्मक चरित्र के निर्माण की व्यवस्था पर बल। यह पहले था, मैं बार बार याद दिला रहा हूँ कि यह पहले था, यह व्यापक विषय है, इसलिए बहुत सारे उदाहरण देने में शायद समय की सीमा है, समय कम पड़ जाएगा, फिर भी बहुत संक्षेप में मैं बढ़ता जा रहा हूँ। एक इसके लिए केंद्र क्या होगा? आप सभी जानते हैं कि परिवार बालक की प्रथम पाठशाला है, इसलिए इन गुणों के विकास का, क्षमताओं के विकास का मूल केंद्र परिवार और उसके बाद विद्यालय। इन्हीं दोनों को सुदृढ़ करने और संस्कार केंद्र के रूप में विकसित करने की आवश्यकता होगी। दूसरी बात जो हमारा एक आ, क्या कहेंगे, विकास का जो मॉडल है वो पंचकोशात्मक विकास का मॉडल है और शिशु का चरणबद्ध तरीके से पंचकोशात्मक विकास, और बहुत संक्षेप में इसे कहूँ, ये पांच जो उपादान हैं या पांच जो आधार हैं या पांच स्टेप्स हैं, अधीति अर्थात ज्ञान, बोध अर्थात अनुभूति और समझ, आचरणम अर्थात ज्ञान को व्यवहार में उतारना, प्रयोग यानी कुछ नया सीखने और सीखे हुए पर, सीखे हुए के आधार पर बेहतर करने का प्रयास, और प्रचारणम यानी ज्ञान को आगे बढ़ाना, एक से दूसरा, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, इस तरह। एक बात और आपके संज्ञान में लाना चाहूंगा बहुत विनम्रतापूर्वक, प्रयोगशीलता।
अर्थात जो भी कुछ हम करना चाहते हैं उसका प्रयोग, उसका मूल्यांकन, और अगर वो सार्थक परिणामदायक है तो उसको ग्रहण किया और नहीं तो छोड़ दिया। यह जो अपना भारतीय समाज है वो इसलिए जीवित रहा कि वह प्रयोगधर्मी था। हमने सब कुछ यूँ ही नहीं अपना लिया, जैसा कि हमने पहले चर्चा किया था। <clears throat> एक और सबसे महत्वपूर्ण बात जो आज बिल्कुल ही उपेक्षित है, हो नहीं रही है, और वह है मातृभाषा में शिक्षण। सभी मानते हैं कि ऐसा होना चाहिए, लेकिन हो नहीं रहा है। आप सभी शिक्षा से जुड़े लोग हैं, इस पर विचार करें, क्योंकि केवल सरकार के भरोसे भी सब कुछ नहीं हो सकता, कुछ तो व्यक्तिगत स्तर पर भी यह बात करनी होगी। इसके साथ साथ एक और बात कि शिक्षक, जो हमारे शिक्षक बंधु हैं, चाहे वो किसी भी स्तर के हों, वो इस दृष्टिकोण के साथ शिक्षण करें कि जिस पद्धति में, चाहे वो यहाँ की हो चाहे वहाँ की हो, जो भी अच्छा हो उसे अवश्य ग्रहण किया जाए और जो अच्छा न हो उसे छोड़ दिया जाए। ये हमारी सांस्कृतिक विशेषता भी रही है, हमारा मूल मंत्र स्वीकार रहा है। स्वामी विवेकानंद जी ने भी बार बार कहा कि <clears throat> हमारा मूल मंत्र स्वीकार होना चाहिए। स्वीकार का मतलब हर चीज स्वीकार नहीं, जो अच्छा हो उसे ग्रहण कर लें। विधेयात्मकता उसके साथ साथ कि जो जहाँ है, जिस स्तर पर है, वहीं से उसे आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाए। इस तरह हमारे यहाँ शिक्षण में कुछ मूलभूत विधियाँ भी थीं, और ऐसा नहीं था कि ये छोटी कक्षाओं के लिए ही थीं। छोटी कक्षाओं में तो थी, लेकिन बड़ी कक्षाओं में भी थी। हाँ हेमेंद्र जी, आप ठीक कह रहे हैं कि आज जरूरत है संस्कारशाला की, लेकिन मित्र ये घर से शुरू होगा। मैं फिर कह रहा हूँ, बार बार कहता हूँ कि घर से शुरू होगा, विद्यालय में उसका परिष्कार होगा, लेकिन नींव घर पे पड़ेगी, परिष्कार विद्यालय में होगा। शिक्षण की हाँ, एक सवाल है। मैं मित्रों जब 10 मिनट समय रह जाएगा तो आऊँगा पिछली बार सवालों पर। मैं 10 मिनट समय रह जाएगा तो मैं अभी देखता हूँ, तब मैं सवालों पर जरूर आऊँगा, और नहीं तो आप सवाल हमें भेज देंगे, क्योंकि बात थोड़ी लंबी है और करनी भी है आज। दो चार मिनट ज़्यादा हो जाए तो सोमू जी माफ़ करेंगे और बाकी लोग भी माफ़ करेंगे। हमारे यहाँ शिक्षण की एक प्रश्नोत्तर विधि थी, इसका प्रयोग तो आज भी किया जाता है। इस प्रणाली की उद्भावना सबसे पहले ऐसा प्रयोग उल्लेख मिलता है कि उपनिषद साहित्य में हुई है। इस प्रणाली द्वारा गूढ़ से गूढ़ तत्वों का भी बड़े रोचक ढंग से प्रस्तुतिकरण या स्पष्टीकरण संभव है। एक बात और थी, दृष्टांत, कथा, कहानी, जीवन वृत्त। मैं अक्सर चर्चा करता हूं, एक छोटी सी कहानी <clears throat> या एक चर्चा आपके सामने इसी में रख भी देता हूं। हम सभी ने प्यासे कौवे की कहानी पढ़ी होगी, चाहे वो संस्कृत में, चाहे अंग्रेजी में, चाहे हिंदी में। और ये भी पढ़ा कि पानी नीचे था, कौवा प्यासा था, उसने कंकड़ डाले, पानी ऊपर आ गया, पानी पी लिया। क्या कहानीकार केवल इतना बताने के लिए कहानी लिखा होगा? मुझे लगता है ऐसा नहीं होगा। लेकिन अब एक दिन हम लोग रहे थे तो एक बड़े भाई हैं, उन्होंने बताया अध्यापक के ऊपर भी बहुत कुछ निर्भर करता है कि वह तथ्यों की व्याख्या किस रूप में करता है। हमने जब पढ़ी इस कहानी को बचपन में तो शायद हमने भी वही पढ़ी कौवे की कहानी जैसा सब लोग पढ़ लेते हैं। जब थोड़ा बड़ा हुआ और टीचर ट्रेनिंग में जुड़ा, मुझे लगा कि इस कहानी के माध्यम से कहानीकार दो बातें बताना चाहता है। एक, घनत्व का सिद्धांत जो बिल्कुल विज्ञान है, और दूसरा, आवश्यकता के अनुसार उपलब्ध परिस्थितियों में अपनी समस्या का समाधान करने के लिए सूझ का विकास। अब कहानी की व्याख्या तो इस रूप में करनी पड़ेगी क्योंकि घनत्व का सिद्धांत है, इसे कोई काट नहीं सकता। हम इस पर अगर कोई अलग से भी शास्त्रार्थ करना चाहे तो हम तैयार हैं कि कौवे की कहानी केवल प्यासा कौवा बताने के लिए नहीं हुई, उसने घनत्व का सिद्धांत बताया कहानीकार ने, और बड़े रोचक तरीके से बताया। हमारे यहां पंचतंत्र नहीं, पंचतंत्र, हितोपदेश और इस तरह की बहुत सारी कहानियां ज्ञान के संप्रेषण और बहुत अच्छे व्यावहारिक तरीके से संप्रेषण का बहुत बड़ा माध्यम रही हैं। इनको अपनाने की ज़रूरत होगी। <clears throat> लेकिन हम क्या कर रहे हैं? हम तो भाई हर्बर्ट और ब्लूम के पीछे चल रहे हैं। मैं बहुत विनम्रतापूर्वक निवेदन करूँगा कि ये पद्धतियाँ बहुत अच्छी हैं, बुरी नहीं हैं, लेकिन <clears throat> जो हर्बर्ट महोदय की पद्धति है, यानी जो उनके चार पद थे, प्रस्तावना, साहचर्य, सामान्यीकरण और प्रयोग, उनके शिष्यों ने इसे बढ़ा करके पाँच स्टेप में ले आया, प्रस्तावना, प्रस्तुतिकरण, साहचर्य, सामान्यीकरण और प्रयोग। मुख्यतः यह पाठ्य वस्तु और अध्यापक केंद्रित पद हैं। ब्लूम महोदय, जिनकी बड़ी चर्चा होती है आजकल, यह शैक्षिक उद्देश्य केंद्रित, ये ये शैक्षिक उद्देश्य केंद्रित है। लेकिन जो अपनी भारतीय शिक्षण पद्धति है वह तो इन दोनों से ज़्यादा मनोवैज्ञानिक भी है, व्यावहारिक भी है और सार्थक भी है, जिसे हम पंचमुखी शिक्षा के नाम से जानते हैं। मैं आगे चल के चर्चा करूँगा कि अपने देश में एक बहुत बड़ा विद्यालय समूह का संचालन करने वाला एक तंत्र है जिसे हम विद्या भारती के नाम से जानते हैं। ये उनके द्वारा पंचमुखी शिक्षा का जो प्रयोग किया गया है वो मैं संक्षेप में आपको आपके सामने रखना चाहूँ। शारीरिक शिक्षा, आप सभी जानते हैं, आपको ध्यान में है कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, ये बार बार कहा गया, यानी शारीरिक विकास प्रमुख है। इसके अंतर्गत मैं कोषों की बात संक्षेप में करके निकल गया था। अन्नमय और प्राणमय दोनों कोषों के विकास की बात आती है। दूसरा, व्यावसायिक शिक्षा, अर्थात व्यक्तिगत जीविकोपार्जन तथा व्यक्ति के माध्यम से राष्ट्र की आर्थिक समृद्धि आवश्यक व्यावहारिक कुशलताओं तथा संबंधित गुणों और वृत्तियों का विकास। मानसिक शिक्षा, मानसिक बौद्धिक अर्थात जिस विश्व में हम रह रहे हैं उनके यथार्थ का ज्ञान और उसके आधार पर आगे की योजना का निर्माण करने की कुशलता का विकास। नैतिक शिक्षा, क्योंकि ये सब कुछ रहेगा जिसको अभी आ, हमने लेहमन का उदाहरण दिया, उन्होंने भी कहा कि सेंस ऑफ मॉरल ऑर्डर, तो नैतिक शिक्षा अर्थात ईश्वरोन्मुख जीवन के लिए ध्येय निष्ठा, अनुशासन, स्वच्छता बोध, सत्यवादिता, निस्वार्थता, शिष्टाचार तथा समाज एवं राष्ट्र के प्रति भक्ति भावना और सद्गुणों का विकास। आध्यात्मिक शिक्षा, क्योंकि जीवन का परम लक्ष्य पुरुषार्थ चतुष्टय में धर्म से शुरू होता है, अर्थ, काम, लेकिन अंतिम मोक्ष, यहाँ तक जाना ये महत्वपूर्ण है। अब है कि इनका प्रयोग कैसे हो, ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ प्रयोग नहीं हुआ। समय कितना है? हाँ ठीक है, आ, पाँच मिनट में और उसके बाद आपके प्रश्नोत्तर पर आऊँगा। जैसा हमने अभी कहा कि विकल्प तो भारतीय शिक्षा ही है, सबसे श्रेष्ठ विकल्प। अब वो कितना लागू हो पाएगी, इसके लिए समाज में कितनी संकल्प शक्ति है, व्यक्तिगत स्तर पर हम अध्यापकों में कितनी संकल्प शक्ति है और हमारी सरकारों में कितनी संकल्प शक्ति है, इस पर भी बहुत कुछ निर्भर करेगा। भारत में कुछ प्रतिमान हैं जो समय-समय पर प्रयोग में लाए गए हैं। जरूरत होगी कि इनका अध्ययन करके मैं पर मैं केवल एक नाम लेना चाहूं तो वह नाम आएगा गिजू भाई बधेका का। अंग्रेजों के जमाने में सारी व्यवस्था उनकी, तंत्र उनका, नियम कानून उनके, लेकिन उन्होंने एक सफल प्रयोग किया बालकों की यानी शिशु शिक्षा पर एक सफल प्रयोग। आश्चर्य है कि इस देश में 2000 के पहले तक गिजू भाई बधेका के बारे में बहुत कम लोग जानते थे। मुझे बहुत ठीक से याद है कि 2001 में जब मैं बनारस आया और अपने विश्वविद्यालय में हमने यह प्रस्ताव रखा कि हम पाश्चात्य विचारकों को तो बीएड में पढ़ते पढ़ाते हैं, एमएड में केवल हम भारतीय विचारकों को पढ़ेंगे, और हमने प्रस्ताव किया कि गिजू भाई बधेका को इसमें जोड़ा जाए हमारे पाठ्यक्रम में, तो हमसे सवाल हुआ कि ये हैं कौन, इन पर मैटर कहाँ से मिलेगा। लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा इस मंच से प्रोफेसर जे एस राजपूत का कि जब हमें हमारे साथ एक गिजू भाई को लेकर के एक व्यावहारिक रूप से एक चर्चा में घटना आई तो मैंने उनको शेयर किया कि ये ये प्रकाश में आना चाहिए। उन्होंने कहा आप लिखिए। मैंने असमर्थ।
तो उन्होंने, जब वो एनसीटी के चेयरमैन थे तो उन्होंने एक पुस्तक एनसीटी से प्रकाशित कराया, गिजू भाई के शैक्षिक विचार और प्रयोग। रमेश दवे साहब ने उसका संकलन और संपादन किया था। शिक्षा शास्त्र के जुड़े लोग, दो बातें, दिवा स्वप्न जो गिजू भाई की है उसे, और रमेश दवे द्वारा संपादित गिजू भाई के शैक्षिक विचार और प्रयोग एक बार पढ़ने का कष्ट करेंगे, शायद उनको कुछ मेरी बात समझने में आसानी और बल मिलेगा। संस्थागत स्तर पर, सामूहिक स्तर पर भी कुछ प्रतिमान, कुछ मॉडल हमारे यहाँ विकसित हुए। अब कितना लागू हुए आप स्वयं विज्ञ हैं, आप इसका निर्धारण करेंगे। जैसे बुनियादी शिक्षा की पद्धति या शिक्षा, बुनियादी शिक्षा पद्धति। शांति निकेतन में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने एक पद्धति का प्रयोग किया। गुरुकुल एवं दयानंद की एंग्लो वैदिक पद्धति, महर्षि अरविंद के आश्रम में पांडिचेरी की शिक्षा पद्धति। इसके साथ साथ अभी दो दिन पहले आदरणीय प्रोफेसर हरकेश सिंह जी की चर्चा मामना मदन मोहन मालवीय जी पर हो रही थी। उनका नाम न लूं तो भारतीय शिक्षा पद्धति की बात करना अधूरा रह जाएगा। मालवीय जी महाराज ने भी एक सफल शिक्षा पद्धति को अपनाने की केवल वकालत नहीं किया, व्यावहारिक स्तर पर उसे अमल में लाया। अब परिस्थितियां बस कालखंड में इसमें भी परिवर्तन हुए हैं, इस पर भी विचार करने की जरूरत है कि उन्हें कैसे पुनर्स्थापित किया जा सकता है। पतंजलि योग पीठ भी एक पद्धति अपना रहा है और सबसे ज़्यादा व्यापक पैमाने पर सरस्वती शिशु मंदिर की शिक्षण पद्धति उन्नीस सौ बानवे में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में प्रथम सरस्वती शिशु मंदिर का प्रारंभ हुआ और आज पूरे देश में, कदाचित देश के बाहर भी सरस्वती शिशु मंदिरों का या इस विचारधारा पर आधारित शिक्षा मंदिरों का एक बहुत बड़ा जाल है। मैं आपको केवल <clears throat> दो बातें और कहना चाहूँगा। जैसे हमने कर्नल कूट के उदाहरण में बात कही कि जब उन्होंने यहाँ से सीख लिया तो बैन कर दिया हमारे लोगों को कि आप ये काम नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास डिग्री नहीं है। तो ये जितने भी परिवर्तन आए नकारात्मक रूप में, वो भी एक दिन में नहीं आए, समय लगा। और इसके लिए उन्होंने हमारी विचारधारा बदली, हमारे सोचने का तरीका बदला।
इसलिए अगर हम सकारात्मक परिवर्तन की बात करेंगे तो अभी एक दिन में नहीं होगा। यह भी एक लंबी प्रक्रिया होगी, लेकिन परिवर्तन ज़रूर होगा। जैसा हमने कहा, मैं केवल एक बात और कहना चाहूँगा कि रातों रात कोई परिवर्तन अगर नकारात्मक नहीं होता तो सकारात्मक परिवर्तन के लिए उससे और दुगुनी से प्रयास की ज़रूरत होगी। इसलिए विद्या भारती का मैंने ज़िक्र किया था, उनके पाँच पदों का। इनका तंत्र पूरे देश में है और मुझे लगता है कि काफ़ी सफलतापूर्वक केवल ज्ञान नहीं, बल्कि संस्कार का भी जो पक्ष है, उसकी पूर्ति की जा रही है इनके द्वारा। और आज अगर भारतीय प्रतिमान को नए सिरे से सोचना होगा तो हमें मुख्य रूप से तीन बातों का ध्यान देना होगा। पहला, शिक्षण मातृभाषा में। दूसरा, शिक्षा व्यवस्था में इस बात की अनिवार्यता कि बच्चे को संस्कृत अवश्य पढ़ाई जाए। उसकी वजह है कि हमारा जो प्राचीन ज्ञान विज्ञान है उसमें और आधुनिक ज्ञान के बीच एक बहुत बड़ा गैप है। उसको भरने के लिए संस्कृत का ज्ञान ज़रूरी होगा। हमारा बच्चा अपनी मातृभाषा में पढ़ेगा, इसके साथ साथ वो संस्कृत भी पढ़े, वह विज्ञान भी पढ़ेगा, वह गणित भी पढ़ेगा। इससे दो बातें होंगी कि आने वाले 20 बरस बाद आज यही संस्कृत की डिमांड है, हम लोग समझ नहीं पा रहे हैं और उसकी, क्योंकि हर चीज़ बाजारीकरण पर हो गया है तो संस्कृत के लोग अपनी बातों को मार्केटिंग नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उन्हें मार्केटिंग आती नहीं होगी। मैं भी नहीं कर पाता हूँ, लेकिन आने वाला समय इसी का होगा जब हम परम कंप्यूटर या सुपर कंप्यूटर की बात करते हैं तो वहाँ भी नासा कहता है कि संस्कृत की अनिवार्यता होगी। उनको छोड़िए, हमें अपने प्राचीन को नवीन के साथ जोड़ने के लिए बच्चे को संस्कृत का ज्ञान देना आवश्यक होगा। इस तरह की शिक्षा व्यवस्था करनी होगी कि मातृभाषा में पढ़े, लेकिन संस्कृत भी पढ़े ज़रूर। हाँ, मेरा अंग्रेज़ी से कोई विरोध नहीं है, एक भाषा के रूप में वो पढ़ सकता है, लेकिन माध्यम के रूप में ज़रूर मैं इससे सहमत न हूँ और न हो सकता हूँ। मेरी बात हो सकता है, इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। और अब आ, कुछ समय है प्रश्नोत्तर पर।
हाँ, मैं ब्रजेश आपके सवाल को इस तरह से कहूँगा कि सरकार भी हम ही आप बनाते हैं, हमारे आपके मत से ही सरकार बनती है। तो प्रश्न ये होगा कि हम कितने संवेदनशील पहले खुद हैं, क्योंकि हर बात सरकार के भरोसे। दूसरी बात है कि परिवारों का सहयोगात्मक रवैया नहीं प्राप्त हो रहा, से निपटा जाए। हम सभी अभिभावक हैं। मैं भी जब अपने बच्चों के विद्यालय जाता था पेरेंट टीचर मीटिंग में, तो मैंने देखा है कि पेरेंट्स बच्चे के इस पर लड़ते हैं कि आपने इसके दो नंबर कम कर दिए। कोई पेरेंट अपने अध्यापक से, उसके अध्यापक से विद्यालय में जाके ये नहीं पूछता कि हमारा बच्चे, हमारे बच्चे का व्यवहार कैसा है, वो कितना पॉजिटिव सोचता है, कितना कोऑपरेटिव है, ये नहीं पूछता, उसके अंकों के पीछे भागते हैं। तो मेरा यह मानना है कि बच्चा हमारी केवल राष्ट्र की निधि तो है ही, लेकिन सबसे पहले तो परिवार की निधि है, माँ बाप की निधि है। तो माँ बाप पहले उसे कैसे ठीक से रखें, ठीक से समझें, उसे कैसे प्रोत्साहित करें। अभी तो ये लॉकडाउन में हम लोग चर्चा कर रहे थे एक दिन, मैं उसे करूँगा तो लंबी हो जाएगी, कि बच्चे पर शुरू से ही हम अनावश्यक दबाव डालते हैं। आपको ध्यान होगा कि एक बच्ची इंजीनियरिंग की परीक्षा में सफल होने के बाद, चयन होने के बाद उसका, उसने आत्महत्या कर थी। तो हम बच्चों की जो सोच है, बच्चों की जो आकांक्षा है, उनका भी सम्मान करें। हाँ प्रवीण जी, आ, आपने बहुत भारतीय दृष्टि से, भारतीय दृष्टि के बिना भारतीय शिक्षा का भला नहीं हो सकता, लेकिन इस भारतीय दृष्टि के अनुरूप वर्तमान शिक्षा को कैसे गढ़ा जाए, जबकि तथाकथित प्रगतिशील जमात इसके खिलाफ अत्यंत मुखर रूप में खड़ा है और लागू करने वाले लोग उनसे घबरा गए हैं। बिल्कुल ठीक बात है प्रवीण जी, मैं आपसे सौ परसेंट सहमत हूँ, क्योंकि हम लोग जिस सांचे में ढले हैं या जिन जिन उपक्रमों के माध्यम से हम काम करते हैं वो लगभग एक ही है। लेकिन मैं आपको केवल एक बात कहूँगा कि मैं बेसिकली लॉ फील्ड में जाना चाहता था, मैंने लॉ में एडमिशन लिया था। आचार्य रामकरण शर्मा अभी हमारे बीच नहीं है, बहुत से लोग जानते होंगे। उन्होंने कहा कि नहीं आप अध्यापक बन जाओ, और उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती अध्यापक बनाया, यानी उन्होंने मुझे मोटिवेट किया। ज़बरदस्ती का मतलब बहुत प्यार से मोटिवेट किया। और उन्होंने एक बात कही, उन्होंने कहा कि आप अपने पूरे जीवन काल में पाँच ठीक अध्यापक बना सके तो आपका अध्यापक बनना सार्थक हो जाएगा, और मुझे लगता है कि आप ये काम करोगे इसलिए अध्यापक बन जाओ। तो मैंने अभी चर्चा किया कि हम एक दिन में परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन वो दुष्यंत कुमार कह के निकल गया ना इस दुनिया से कि सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी ख्वाहिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए, मेरे सीने में न सही तेरे सीने में मगर हो कहीं भी आग, लेकिन आग जलनी चाहिए। वो आग अगर आप में जल रही है, वो आग अगर हम में जल रही है, हमारे आप जैसे हजारों लोगों में जल रही है, तो निश्चित तौर से यह मशाल आगे बढ़ेगी, ये निश्चित है। घबराने वाले तो घबराते रहते हैं। मुझे भी ध्यान आता है कि अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रस्ताव देश के सामने प्रारूप आया नहीं, कुछ लोग शोर मचाने लगे और प्रस्ताव में ही संशोधन हो गया। ये उनका काम है। अभी हमने ब्रजेश की बात पर कहा था कि सरकारें आती रहेंगी, सरकारें जाती रहेंगी, लेकिन हम अपना काम भी करते रहेंगे। व्यक्त हाँ, अगर सरकारी सहयोग मिल गया तो यह काम बहुत प्रभावी तरीके से बहुत जल्दी हो जाएगा, वरना चलेगा, लेकिन चलेगा। भाई, मैं भारतीय प्रतिमान की बात कर रहा था, अनियमितताएं तो चलती रहती हैं। आ, मुझे लगता है कि अनियमितताओं की चर्चा करने के बजाय <clears throat> क्या करणीय है इस पर विचार करना ज़्यादा उचित होगा। जी, आपकी बात से सहमत हूं कि बच्चे को स्पून फीडिंग हो रही है, लेकिन अपने घर में तो मत किया करिए। हम तो नहीं करते हैं। मैं अध्यापक हूं, अपने तीनों बच्चों में से किसी बच्चे हूं, हाँ नजर जरूर रखता हूं कि वो क्या कर रहा है। नहीं हूं कि पढ़ो, क्योंकि हमारे पेरेंट्स ने कहा कि पढ़ो कम खेलो ज्यादा। तो जो करेक्टरिस्टिक डेवलप हुई वो खेल के मैदान में हुई, उसको आज भी इंप्लीमेंट करते हैं। स्पून फीडिंग घर से शुरू होती है बहन जी। आप घर में स्पून फीडिंग पहले बंद कर दीजिए, लड़के को ऐसा मोटिवेट करिए कि वो बाहर अपना कुआं भी खोद सके और उस कुएं का पानी भी पी सके। इसके लिए वहां से तैयार करना होगा। मैं इस पर एक उदाहरण बता देता हूं। एक मां कितनी अच्छी मोटिवेटर हो सकती है, उसके लिए पढ़ना बहुत जरूरी नहीं है। ये आंख की देखी हुई और कान की सुनी हुई घटना है। एक महिला अपने बच्चे से पूछ रही थी कि तू करना क्या चाहता है। इसके पीछे की पृष्ठभूमि आपको बता दूं कि गांव में एक कहार जाति होती है जो घरों में पानी भरने का काम करती थी। ये आज के करीब तीस बरस पहले की घटना है।
तो घर घर से वो पानी भरती थी और उसके आधार पर ये जो हम समाज पोषित बात कर रहे थे शिक्षा की, समाज भी समाज पोषित था। तो घर घर पानी देती थी और वहाँ से जो बनता था वो भोजन ले आती थी, जो खेतीहर थे वो खेत दे देते थे, उसमें वो बोती थी। अब हर घर में एक तरह का भोजन तो बनेगा नहीं। तो वो महिला जिस घर में जो बनता एक ही लोटा होता था या एक ही तसला, उसमें सारी दाल आ जाती थी। थाली में जहाँ चावल है, रोटी है, सब तरह तरह के भोजन, तरह तरह का भोज्य पदार्थ वो ले आती थी। उसने अपने छोटे बच्चे को पूछा, हम शाम को जा रहे थे अपने घर, मैं अध्यापक हो गया था उस समय, विजयवाड़ा में था। वो अपने बच्चे से बात कर रही थी भोजपुरी में, मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ कि अरे भाई तू चाहता क्या है, तू क्या चाहता है कि मैं जिस तरह से घर घर पानी भर करके जो भोजन ले आती हूँ दस तरह का, उसे तुम्हारा पेट भरता है, तुम्हारे बच्चे भी यही करें? उस बच्चे ने कहा कि नहीं। तो उसने कहा कि तो पढ़, क्योंकि अभी तो हम पानी भर देते हैं, अब घर घर में हैंड पंप, उसने चापाकल शब्द का प्रयोग किया था कि घर घर में हैंड पंप लग गए हैं, तो ये रोजी रोटी भी छिन जाएगी, पढ़ो। मेरे साथ मेरे एक और मित्र थे, उन्होंने कहा देखिए बच्चे को भड़का रही है, कुछ और भी बातें उसने कही थी। मैंने उनसे कहा नहीं, ये एक अनपढ़ माँ अपने बच्चे को मोटिवेट कर रही है जिसके पास साधन नहीं है, लेकिन वो मित्र कि पढ़ो और तुम देखना ये लड़का पढ़ेगा। आपको बताऊँ, वो लड़का हाई स्कूल इंटर प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण किया, पॉलिटेक्निक किया और आज जबलपुर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में वहाँ उसने अपने पूरे परिवार के बच्चों को ले जाके पढ़ाया। घर से करना बंद कर दिया और हमने मान लिया कि हम मोटी फीस दे देते हैं तो सारा, अरे भाई अपना बच्चा अपनी जिम्मेदारी पहले, विद्यालय की जिम्मेदारी उसकी बाद, दोनों मिल करके उसके विकास का प्रयास करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ भाई साहब, ये बात तो है, जैसे अभी मैं कह रहा था कि स्पून फीडिंग बंद हो तो मैंने अपने बच्चों की स्पून फीडिंग नहीं किया। मैं और कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अपना कर सकता हूं। हेमेंद्र जी, आप भी जानते हैं, चूंकि हम लोग हमेशा मिलते जुलते रहते हैं। कहने का मतलब यह है कि हम वर्स्ट केस में, जैसा प्रवीण जी चर्चा एक सवाल किए थे, हम वर्स्ट केस में दुनिया को नहीं बदल सकते, हम सरकार को नहीं बदल सकते, समाज को नहीं बदल सकते, लेकिन अपने को तो बदल सकते हैं जैसा चाहते हैं, उसे तो किसी ने नहीं रोका। और अगर यहाँ से शुरू करेंगे, हम बच्चे में बार बार एक बात कहते हैं कि try for best and ready for worst, वो मानसिक रूप से तैयार रहेगा तो आज बच्चा बहुत सफल हो गया है, लेकिन क्या वजह है कि उसमें बहुत सारी चीज़ें अवसाद के लक्षण बढ़ते जा रहे हैं, आत्महत्या की प्रवृत्तियां बढ़ती जा रही हैं। वजह है कि उन्हें शिक्षा।
संस्कार नहीं मिल रहे हैं, शिक्षा मिल रही है, प्रशिक्षण नहीं मिल रहा है परिस्थितियों को फेस करने की। आ, आ, राजेश जी, गिजू भाई के लिए हमने संक्षेप में बता दिया कि आप दिवा स्वप्न पढ़ें, आपको बहुत कुछ उस पर विस्तार से समझ में आएगा। इसके अलावा आप एक और किताब का हमने उदाहरण दिया, उल्लेख किया, गिजू भाई के शैक्षिक विचार और प्रयोग, एनसीटीई से प्रकाशित है, उसे देखें। सामाजिक मूल्यों के गिरावट को शिक्षा प्रणाली कम करने में कहां तक सफल हो रही है? ज्ञान सिंह जी, आपका नाम ही ज्ञान है और ज्ञान के बारे में केवल दो बातें कहते हैं हम। आप तो बहुत अच्छे शोधार्थी भी हैं ज्ञान सिंह जी, और वह है कि अंतर्वैयक्तिक संबंध प्रमाणित करने की क्षमता, तो आइए हम और आप मिलकर इसे प्रमाणित करें। शिक्षा प्रणाली भी आगे पीछे ये काम करती रहेगी, ठीक है ना। उसकी समीक्षा इत्मीनान से होगी, एक घंटे के लेक्चर में तो नहीं हो पाएगी। हाँ, बहुत सारे मित्रों ने आ, अपने बहुत सारे सवाल पूछे हैं, बहुत सारे कमेंट लिखे हैं, लेकिन मैं सबको नहीं कर, इसके लिए जिनको नहीं रिस्पॉन्ड किया वो हमें क्षमा करेंगे। मेरी बात अगर किसी को चुभी हो, किसी भी तरह से किसी को बुरी लगी हो, तो वो भी क्षमा करेंगे। मेरा किसी को किसी स्तर पर किसी प्रकार का ठेस पहुंचाना नहीं होता। हाँ, अपनी बात जरूर जो हमारा पक्ष है, जो हमारा नजरिया है, हमारा दृष्टिकोण है, उसको मैं रखने का प्रयास करता हूँ, वही कर रहा था। और मुझे लगता है कि आ, समय कितना हो गया भाई?
बारह बज के सात मिनट।
आ, हम समय की सीमा थोड़ा बहुत क्रॉस कर चुके हैं। आपने बहुत इत्मीनान से सुना, बहुत बहुत आभार, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने सुना उनको, और सोमू जी आपको पुनः धन्यवाद। मैं तो डर रहा था कि कहीं आज भी बिजली की समस्या या नेटवर्क की समस्या ना हो जाए, मेरे यहाँ नहीं आई, थोड़ी देर पहले आ गई थी। आप सबका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।